Hello student, आज हमनोग class 10th का chapter surface area and volume chapter पढ़ेंगे exercise 13.1 question number 7 देखेंगे, चली देखते question number 7 हमनोगा क्या का रहा है A tent is in the shape of a cylinder surmounted by a conical top if the height and diameter of the cylindrical part are 2.1 meter and 4 meter respectively and the slant height of the top is 2.8 meter, find the area of the canvas used for making the tent also find the cost of the canvas of the tent at the rate of rupees 500 per meter square note that the base of the tent will not be covered with canvas आप देखेंगे हम लोग इसको कैसे solve करेंगे, हम लोग कोशन क्या करेंगे है हम लोग के canvas tent है, जो नीचे से क्या cylinder और उसके surmounted मतलब उपर में क्या है conical का shape में और नीचे cylindrical है हम लोग को cylindrical का heights और diameter दिया है, inclusive height कितना दिया है 2.1 meter and diameterकितना दिया है अने 24 cm 4 meters आप फिर हम लोग का क्या क्या दिआ जो slant height है उपर में हम लोग के जो यह होगा, cland height होगा do many तो हम लोग का slant height कितना दिया है 2.8 meter, तो हम लोग को find करना है area area of canvas use for making that tent मतलब जो इस tent को बनाना जो करना हम लोग को लग रहा है वो कितना लगा उसका मतलब वरा हम लोग को area find करना है फिर क्या कह रहा है also find the cost of the canvas of the tent at the rate of 500 rupees per meter square मतलब कि हम लोग को एक एक मेंटर का पर मीटर मेंटर कितना रुपया लग रहा है 500 रुपया लग रहा है तो टोटल में कितना खर्चा होगा यह भी बताना है तो हम लोग देखिए जो जो गिवेन था सबसे पहले सको लिख लिए किवेनर देखिए जो कोल्ए किसके ऊपर है तो दोनोंका डियमेटर और रेडिएस के होगा सेंओर कितना है व्य बतायूरा रेडियस कितना रिडियस कितना तो से डिवाइड कर दीजिए आजाएगा अब देखे हम लोगों को क्या निखालना है सो दा रिक्वाइट सरफसीडियो निखालना है किसका टेंट का सबसे पहले क्या है करेंगे क्यों कैंइब क्यों क्यो rappers करेंगे कैसकर sires StanCal कोन का और फ्लस कर देंगे उसमें कि किसका स्लेंडर का तो हम लोग का आ जाएगा, उसको add कर देंगे, दोनों को आ जाएगा, तो curve surface area of cone क्या हो जाएगा, हम लोग का pi rl, और plus करेंगे, curve surface area of cylinder क्या हो जाएगा, 2 pi rh, यहां से pi r comma ना गया, निकाली क्या बचा, l plus 2h यहां पर बचा, आप देखिए, pi का value यहां पर put कर देंगे, 22 by 7 into r कितना हो जाएगा, r हम लोग का कितना आया, r radius हम लोग का 2 आया, दोनों का radius से में 2 आया, अब देखिए, l, l मतलब slant height कितना है, 2.8 है, plus 2 into h कितना है, हम लोग का height कितना है, 2.1, 2.1, अब यहां पर देखिए, multiply करेंगे, कितना हो जाएगा, हम लोग का यह 44 हो जाएगा, आपन में 7 अब यहां पर क्या होज़ेगा 2.8 प्लस मुल्टिप्लाइ कर देंगे 2 1 जा 2.22 जा 4 आ गया अब इन दोनों का एड़ करेंगे इसको मैं आपके नेक्स्ट पेज में लिग देता हूँ अब चलिए देखते हम लोग क्या करेंगे 44 अपन में 7 इन दोनों का आड़ कर आपको आड़ करने नहीं आ रहा तो आप ऐसे कर भी ऐसे भी कर सकते हैं कितना होज़ेगा 10 0 का 1 यहां पॉइंट लगे गए यहां 7 आजएगा अब चलिए यहां पर देखिए कैंसल हो जाएगा 7 7 7 7.0 यहां कितना गया 44 मुल्टिप्लाइ में क्या एगा 1.0 इसको मुल्ट आट जाता है हम लोगा हटा दिए अब देखिए क्या जाएगा 44 ही आ जाएगा किया हो मीटर स्काट में क्या बूल था कोस्ट आप लिए कोस्ट ओफ वन मीटर स्क्वार कैनवस कि एक मीटर में कितना रुपया लग रहा था एक मीटर में पांसु रुपया लग रहा था एक मीटर में कितना लग रहा था पांसु रुपया लग रहा था तहा हम लोग देखेंगे कोस्ट ओफ हम लोग कितना है 44 मीटर स्क् 22,000 रुपीज आ जाएगा ना यही हम लोग को क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू